Hello everyone, welcome to our YouTube channel, आज की इस वीडियो में मैं आपको HP की तरफ साई, सिस्टम इंजिनेर की जॉब रूल के बारे में डीटिल में डिस्क्रिप्शन देने वालों, रोल्स और रिस्पोंसिलिटीज, एलिजबिटी क्राइटेरिया, हाउ टो अपलाए, सबी चीज़ हम बताने वाले है तो वीडियो में तक के जरूर देखे, और वीडियो अगर आपको इंफॉर्मेटिव लगता है, और पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजे, चैनल पर न्यू हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजे, जैसे के आप देख सकते हैं, यहाँ पर है जॉब रोल पोस्ट होई है, हैवलेट, पैकाड, इंटरप्राइजेस, करियर, यहाँ आपको देखने मिल जाता है, सिस्टम इंजिनियर की जॉब रोल है, हैथराबाद तेलंगा ना, यहाँ पर आपको लोकेशन देखने मिल जाते है, और यहाँ पर आपको ओवर्वीव देखने मिल कर सकते हो, यहाँ पर आपको जॉब की डीटेल देखने मिल जाते है, प्राइमरी लोकेशन है, अधर लोकेशन में आपको बैंगलोर भी देखने मिल जाते है, सर्विस काटेगरी की जॉब होने वाली है, फुल टाइम होने वाली है, नो शिफ्ट प्रीमियम यह भी same in the customer setup, okay, would be responsible to raise tickets for the issue, resolve issue, incident, service request as a part of support project, यही basic चीज़ें चीज़ें किये गई है, ज्यादा कुछ यहाँ पर नहीं हो न, system engineer का जो work होता है, आपने infosys में अप्लाई किया होंगे, तो वहाँ पर भी system engineer के job रोल थी, वही basic चीज़ें होने वाली है, अब यहाँ पर आपको service manager skills and knowledge मेंचन किया कै, must be trained in service manager, this includes administration, data loading and health check, यह सबी चीज़ आपको आने चाहिए, must be conversant with incident, service desk, change and problem modules and integrating service manager with various other service desk tools, must have exposure to service manager implementation in Linux and Windows environment, must have working knowledge on SQL carries, must be having good attitude to learn and extend to support the overall team, should be ready and flexible to work in 24x7, O&M support and shift, यही basic चीज़ें मेंचन की गई है, यहाँ पर आपको और भी details देखने मल जाती है, अगर आप B, BTEC candidate हो, BCA candidates हो, तो आप इसमें apply करके देख सकते हो, यहाँ पर BCA candidates के लिए mention नहीं किया गए, फिर भी आप try करके देख सकते हो, तो simply apply करने का यहाँ पर बटन देखने मिल जाता है, यहाँ से आप इस job role के लिए apply कर सकते हो, थांक्स वर वाचिं इस वीडियो,